तो क्लास अब हम सीखेंगे हमारे तीसरे लर्निंग ऑब्जेक्टिव के बारे में, जिसका नाम है डिकम्पोजिशन। तो इस टॉपिक को समझने से पहले हम यहाँ पर एक Recall Test करेंगे, ताकि अभी तक आपने जितनी भी चीज़ों को सीखा है उन्हें आप इस Recall Test के थ्रू रिवाइज कर सकें और अपनी परफॉर्मेंस को पहचान सकें। तो आपको आपकी स्क्रीन्स पर तीन क्वेश्चन नज़र आ रहे होंगे। आपको इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना है, इन्हें सॉल्व करना है और इनका आंसर कॉपी में लिखना है। और इसके लिए हम यहाँ पर वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज करेंगे। इसी तरीके से दो और क्वेश्चंस आपको नज़र आ रहे होंगे। इन दो क्वेश्चंस को भी आपको अच्छे से पढ़ना है, सॉल्व करना है और इसका आंसर भी अपनी कॉपी में लिखना है। और इसके लिए भी हम यहाँ पर वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज करेंगे। तो क्लास चलते हैं, आपके आंसर्स को मैच कर लेते हैं करेक्ट आंसर्स से। तो हमारे करेक्ट आंसर्स हैं ये: solution one B, solution two A, solution three D, solution four C and solution five D. तो आई होप आपके पांचों के पांच क्वेश्चन सही हुए होंगे और इस Recall Test ने आपकी बहुत ज़्यादा मदद की होगी पुराने टॉपिक्स को रिवाइज करने में और अपनी परफॉर्मेंस को पहचानने में।